पुलिस ने गुप्त सूचने के धार पर कारवाई करते वे भारी मातर में विस्पोटक बरामत किया है यह विस्पोटक सदर थाना शुतर के करउंदी स्थत दीपक साहू नामक शक्स के क्रशर प्लांट से बरामत किया गया है आपको बता दे कि पुलिस ने मौके से दो लोगों को भी हिरासत मिलिया है जिन से पूछ ताज जा रही है बताया ज़रा है कि बरामत विस्पोटक को नकसलियों तक पहुँचाने की योजना थी लेकिन पुलिस ने ततपरता दिखाते हुए विस्पोटक को जब्द कर लिया आपको बतादे कि विस्पोटक जब्द हुए हैं भारी मातर में गुमला या नकसलियों लाका जहां पर विस्पोटक भारी मातरा में जब्द हुआ है और दो लोगों को हिनासत में लिया गया है जिन से पुछता चल रही है आपको बता दें कि यह विस्पोटक जो है नकसलियों तक पहुँचाने की योजना चल रही थी और जादा जानकारी के लिए समवादा था अजीत सोनी है अजीत क्या कुछ जानकारी मिल पारी है दो लोगों की ग्रफतारी हुई है अभी तक पुछताच के दौरान क्या कुछ खुला से हुए हैं लगता है हमारे संपर्क उन से तूट गया है फिर से संपर्क करने के कोशिश करें क्योंकि बड़ी कवर आपको बता दें कि गुमल करते हैं इन तमाम विस्पोटर को को जब्द कर लिया और दो लोगों को हिरासत में ले लिया है गुमला एक नकसली इलाका है और यहां पर लगतार नकसली गतिवीधियां जारी रहती है जिसकी वज़ए से फुलस यहां पर नकसलियों पर अंकुस लगानी के लगतार कारव करती रहती और इसी के तहट पुलिस ने चापे मारी करते वे भारी मात्रा में विस्पोटक जब्द किया है और जूट चुके समधाता अजीत सोनी फोनाई पर अजीत पूछताच हो चल रही होगी दो लोगों से जिनकी गिरफतारी हुई है अभी तक क्या कुछ खुला से ह हो पाए है लगता हमारा संपर्क फिर से रही हो पा रहा है आपको एक बार फिर से ख़र बता दे कि गुमला की ख़बर है जहां भारी मात्र में विस्पोटक जब्द किया गया है अजीरत जूट चुके हैं इक बार फिर से कोशिश करेंगे उनसे बातचित करने के अजीरत दो लोगों के गिरफतारी हुई है क्या कुछ खुला से हुए है अभी तक पूस्ताज की दुरा अभी बतातू कि यहां पर त्यास से सटे तरौंदी में पुलीश ने ट्रेक्टर में लगा अवेद विस्पोट को जब्त किया है जी और पुलीश पुलिस को गुप्त सुचना मिले थी कि गुम्रा और राइडी पुलीश यह जो विस्पोटक जब्त की गया है अजीत लगता है कि किसी बड़ी वार्दात को अंजाम दने के फिराक में है थे नक्सली और व इस पर कुछ खुलासे किये गए है पुलिस की दवारा इसमान नक्सली को पहुचाने की मंसा थी और यहां पर इस पूरे अवियान में कुछ सख्वेज पोस्ट भी इसमें सामिन होने की कबर आ रही है फिलाल अबी जो जनकारी हमें मिल रही है विस्पोट को नक्सली को पह जो सफेज को सेरे हैं वो भी सामिल है यहां पर क्या उनका नाम शामिला किसी का नाम उजागर किया गया है अभी अभी किसी का नाम उजागर नहीं किया गया है अभी चुकि पूरे पूरे मामला पे पुलिस परसासन जो है इस पे जांच कर रही है और अभी जो परभारी ज पूस्ता चल रही है जिनकी गिरफ्तारी हुए दो लोगों की और गिरफ्तारी के दौरान जो पूस्ता चोई हो उसमें एक फुलासे हुएं कि कई सफेद पोश भी इसमें शामिल है